दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में स्कूल कॉलेजों में साफ सफाई शुरू, बारह से खोलेंगे स्कूल और कॉलेज, शिक्षा विभाग ने जारी की गाइडलाइन। जी हां, सोमवार यानी 12 जुलाई से बिहार के सभी विश्वविद्यालय, सभी प्रकार के कॉलेज, तकनीकी शिक्षण संस्थान एवं ग्यारहवीं व बारहवीं के विद्यालय खुल जाएंगे। राज्य सरकार के आयोगों द्वारा नियुक्ति के लिए परीक्षाओं का आयोजन कोविड प्रोटोकॉल के पालन के साथ किया जाएगा। इसके अलावा पहले से दसवीं तक के स्कूल, कोचिंग संस्थान, ट्रेनिंग एवं शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। विद्यालय एवं विश्वविद्यालय द्वारा किसी भी तरह की परीक्षाएं नहीं ली जाएगी। साथ ही वयस्क छात्र छात्राओं व शिक्षकों का टीकाकरण सुनिश्चित करना होगा। ऑनलाइन माध्यम से शिक्षण की व्यवस्था को प्राथमिकता दी जाएगी। आपको बता दें कि गाइडलाइन के अनुसार कक्षाओं में विद्यार्थियों के बीच कम से कम छह फीट की दूरी होगी। इसी दूरी के साथ बैठने की व्यवस्था की जाएगी। स्टाफ रूम, कार्यालय कक्ष, आगत कक्ष में भी यह दूरी रखनी होगी। संस्थान व स्कूल के सभी गेट आगमन व प्रस्थान के समय खोल कर रखने होंगे। आने जाने के लिए अलग अलग गेट चिन्हित किए जाएंगे। वैसे शैक्षणिक संस्थान या विद्यालय जहां नामांकन अधिक है, दो पालियों में संचालित किए जाएंगे। विद्यालय समारोह, त्योहार आदि के आयोजन से बचेंगे। विद्यालय असेंबली कक्षाओं में ही वर्ग शिक्षक की देखरेख में सामाजिक दूरी का पालन करते हुए होगी। अभिभावक शिक्षक बैठक वर्चुअल करने का निर्देश दिया गया है। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश कुमार जनता के लिए फिर से लाएंगे जनता दरबार, 12 जुलाई से होगी शुरुआत। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर जनता के लिए दरबार लगाएंगे। 12 जुलाई से इसकी शुरुआत हो सकती है। जनता के दरबार का आयोजन चार केजी अहाते में बने एक बड़े हॉल में किया जाएगा। पिछले दिनों पिछले दिनों सीएम नीतीश अचानक ही चार केजी परिसर में पहुंच गए थे। उन्होंने उस हाल का मुआयना किया जहां जनता दरबार लगाया जाना है। सीएम नीतीश ने इस बारे में अधिकारियों को कई निर्देश भी दिए हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में गरीबों को नवंबर तक मिलेगा पाँच किलो मुफ्त अनाज। भारत सरकार ने योजना की समय अवधि बढ़ाई। कोविड 19 महामारी के कारण चल रहे संकट के दौरान भारत सरकार के द्वारा की गई महत्वपूर्ण घोषणाओं में से एक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के पांचवें चरण को लागू कर दिया गया है। जुलाई से नवंबर तक लाभुकों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली में मिलने वाले खाद्यान्न के अतिरिक्त पाँच किलो खाद्यान्न निःशुल्क दिया जाएगा। एफसीआई बिहार क्षेत्र के महाप्रबंधक राजीव कुमार भदानी ने सोमवार को अपने कार्यालय पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी आधिकारिक घोषणा की है। भदानी ने कहा कि कोविड नाइन्टीन महामारी पूरी तरह समाप्त नहीं हुई है। इसमें बिहार की जनता को खाद्यान्न संकट का सामना न करना पड़े, इसके लिए भारत सरकार ने फिर से पाँच महीने के लिए योजना को बढ़ा दिया है।
अगली बड़ी खबर, पूरे देश में आठ राज्यों के गवर्नर बदले गए। देखिए पूरी लिस्ट। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां आठ राज्यों के राज्यपाल बदल दिए गए हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राज्यपाल के बदलाव से जुड़ी सूचना जारी कर दी है। जानकारी के अनुसार झारखंड, त्रिपुरा, हरियाणा, कर्नाटक, मिजोरम, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और गोवा के राज्यपाल बदले गए हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मंगलवार को आठ राज्यों में नए गवर्नर नियुक्त किए हैं। राष्ट्रपति ने थावरचंद गहलोत को कर्नाटक का राज्यपाल, हरि बाबू कंभमपति को मिजोरम का राज्यपाल, मंगू भाई छगनभाई पटेल को मध्य प्रदेश का राज्यपाल और राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को हिमाचल प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त किया है। पी एस श्रीधरन पिल्लई को गोवा का राज्यपाल बनाया गया है। सत्यदेव नारायण आर्य को त्रिपुरा का राज्यपाल और रमेश बैस को झारखंड का राज्यपाल बनाया गया है। इसके अलावा बंडारू दत्तात्रेय को हरियाणा का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। बड़ी खबर, बिहार में पेट्रोल के बाद डीजल भी शतक लगाने के करीब। जी हां, पेट्रोल के बाद अब बिहार में डीजल की कीमतें सौ रुपये की दहलीज को पार करने वाली है। सोमवार को किशनगंज में डीजल की कीमत छियानवे दशमलव इकसठ रुपये तक पहुंच गई। वहीं पटना में पंचानवे रुपये के नज़दीक यानी कि चौरानवे दशमलव बयालीस रुपये डीजल हो गया। बीते एक साल में डीजल की कीमत में सोलह रुपये से ज़्यादा की बढ़ोतरी हो चुकी है। दूसरी ओर सोमवार को पटना में पेट्रोल की कीमत एक सौ दो रुपये प्रति लीटर के स्तर तक पहुंच गई। बड़ी खबर, बिहार में नदियां मचा रही है तबाही। गंडक और बागमती के साथ ही गंगा भी उफान पर। मोतिहारी के शहरी इलाकों में घुसा बाढ़ का पानी। जी हां, उत्तर बिहार की नदियों को उफान थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस कारण रोज नए इलाके बाढ़ की चपेट में आ रहे हैं। उत्तर बिहार से गुजरने वाले गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। मंगलवार को मोतिहारी शहर के नौ वार्ड बाढ़ की चपेट में आ गए। मुजफ्फरपुर जिले में बहने वाले तीन प्रमुख नदियां बूढ़ी गंडक, गंडक और बागमती लाल निशान से ऊपर बह रही है। तो वहीं मोतिहारी में बाढ़ का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। मोतिहारी नगर निगम के नौ वार्डों में बाढ़ का पानी प्रवेश कर गया है। इसके अलावा समस्तीपुर से गुजरने वाली गंगा और बूढ़ी गंडक नदी के जलस्तर में मंगलवार को भी वृद्धि जारी रही। साथ ही सीतामढ़ी जिले से गुजरने वाले नदियों के जलस्तर में कमी हुई है। बड़ी खबर, सीएम नीतीश ने किया बाढ़ प्रभावित इलाकों का हवाई सर्वेक्षण, अधिकारियों को दिए हर संभव मदद पहुंचाने का निर्देश। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश ने बाढ़ को बाढ़ क्षेत्रों का हवाई सर्वेक्षण किया। मुख्यमंत्री ने इस दौरान उत्तर बिहार के बाढ़ प्रभावित जिलों के लोगों का हाल जानने की कोशिश की। इस दौरान सीएम नीतीश ने संबंधित जिलों के अधिकारियों को बाढ़ प्रभावित लोगों को हर संभव मदद पहुंचाने का निर्देश दिया है। बता दें कि उत्तर बिहार के कई जिले बाढ़ से प्रभावित है। तिरहुत और मिथिलांचल में बाढ़ का कहर जारी है। तीसरे दिन भी मुजफ्फरपुर नरकटियागंज रेलखंड पर ट्रेनों का परिचालन ठप है और बदले रूट पर ट्रेनों चल रही है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में 9 जुलाई के बाद मानसून सक्रिय होने के आसार, 10 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। जी हाँ, बिहार में जून के महीने में मानसून के प्रवेश के बाद ही लगातार कई जिलों में मूसलाधार बारिश होने का सिलसिला जारी है। हालांकि बीते दो दिनों से राजधानी समेत कई इलाकों में गर्मी भी महसूस की जा रही है, लेकिन मौसम विभाग के ताज़ा अपडेट के अनुसार 9 जुलाई के बाद से सूबे में मानसून के और ज़्यादा सक्रिय होने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी में सक्रिय निम्न हवा के दबाव और नमी का सिस्टम कमजोर हो गया है। इसके साथ ही बंगाल की खाड़ी से होते हुए बिहार झारखंड तक कोई साइक्लोन सर्किल का क्षेत्र सक्रिय नहीं है। इससे बिहार के अधिकांश हिस्सों में मानसूनी बारिश में कमी हो रही है। सोमवार को बिहार में सामान्य से 75 डिग्री कम बारिश रिकॉर्ड की गई है, लेकिन 9 जुलाई के बाद मानसून सक्रिय होने की संभावना है। बड़ी खबर, बिहार की 11 नदियां हुई लाल निशान के पार, मोतिहारी व बेतिया में सड़कों पर बह रहा है बाढ़ का पानी। जी हां, बिहार में हर साल की तरह इस बार भी बाढ़ का कहर देखने को मिलने लगा है। इस बार मानसून पहले ही आ गया तो बाढ़ भी पहले आ गई, वरना जून माह में बाढ़ रही रही कभी आई है, लेकिन इस बार जून की बाढ़ अब जुलाई में भी अपना असर दिखा रही है। सूबे की ग्यारह नदियों का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर गया है। सबसे खराब स्थिति उत्तर बिहार का है। लगभग दर्जन भर जिला त्राहिमाम कर रहा है। मोतिहारी व बेतिया में तो सड़क पर बाढ़ का पानी बह रहा है, जबकि सीवर का भी स्थिति खराब है। सूबे की ग्यारह प्रमुख नदियां लाल निशान को पार कर गई है। महानंदा प्रमाण के अलावा कोसी, कमला बलान, अधवारा, बागमती, बूढ़ी गंडक, गंडक, सोन, खिरोई और लाल बकिया नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जिसके कारण नदियों से सटे गांवों की स्थिति खराब है। कहीं गांवों में पाँच फीट पानी बह रहा है तो कहीं कटाव तेज है, इससे लोग सहमे हुए हैं। बड़ी खबर, समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी ने मारी पलटी, नीतीश से मुलाकात के बाद इस्तीफे का निर्णय बदला। जी हां, अफसरों के रवैये से त्रस्त होकर अपने पद से इस्तीफा देने पर समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी का गुस्सा अब खत्म हो गया है। सहनी के तेवर तरम पड़ने के बाद मंगलवार की शाम उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भेंट की। मुख्यमंत्री से मुलाकात के बाद जदयू से सांसद ने कहा कि मेरी सभी परेशानियों को सीएम ने सुना है, समाधान भी हो जाएगा। अब वह बुधवार से अपने दफ्तर में काम करेंगे। मोदी मंत्रिमंडल में शामिल होगी जेडीयू, नीतीश बोले कौन मंत्री बनेगा या प्रधानमंत्री तय करेंगे, कितने मंत्री बनेंगे ये आरसीपी सिंह फैसला लेंगे। जी हां, नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार में जेडीयू शामिल होगी। नीतीश कुमार ने पटना में इसकी पुष्टि कर दी है। नीतीश ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है कि जेडीयू मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल नहीं होगी, लेकिन बीजेपी से सारी बातें आरसीपी सिंह करेंगे। पार्टी ने राष्ट्रीय अध्यक्ष को ही बीजेपी से बात करने को अधिकृत कर रखा है। पटना में कल मीडिया से बात करते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है और न ही ऐसी कोई जानकारी उन्हें कि जेडीयू मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल नहीं होने जा रही है, लेकिन नरेंद्र मोदी के मंत्रिमंडल में जेडीयू के कितने मंत्री होंगे यह आरसीपी सिंह तय करेंगे। नीतीश कुमार ने कहा कि आरसीपी सिंह जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उन्हें ही पार्टी के अधिकृत कर रखा है, सारी बातें वही करेंगे। अगली बड़ी खबर 8 जुलाई को होगा मोदी कैबिनेट का विस्तार, सुबह साढ़े दस बजे होगा शपथ ग्रहण। जी हाँ, केंद्रीय कैबिनेट विस्तार के अटकलों के बीच इस वक्त की बड़ी और ताज़ा खबर दिल्ली से सामने आ रही है। 8 जुलाई को केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार होना तय हुआ है। सुबह साढ़े दस बजे मोदी कैबिनेट के नए मंत्री शपथ लेंगे। हालांकि अब तक कैबिनेट में शामिल होने वाले नए चेहरों का नाम साफ नहीं हो पाए हैं, लेकिन सूत्रों के हवाले से लगातार कई नामों की चर्चा राजनीतिक गलियारों में हो रही है। कैबिनेट विस्तार को लेकर कई नेताओं को नई दिल्ली बुलाया जा रहा है। वहीं अगली बड़ी खबर, चिराग ने कहा पारस गुट से कोई मंत्री बना तो मैं कोर्ट जाऊंगा, राष्ट्रीय अध्यक्ष मैं हूं, मेरे पास ही समर्थन है। जी हां, चिराग पासवान ने मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और अपने चाचा पशुपति पारस पर हमला बोला है। पशुपति कुमार पारस को केंद्र में मंत्री बनाए जाने की चर्चा पर चिराग पासवान ने कहा कि मेरे चाचा पशुपति कुमार पारस को लोजपा सांसद के तौर पर ही मंत्री बनाया गया तो कोर्ट जाऊंगा। एक सवाल के जवाब में लोजपा नेता चिराग पासवान ने कहा कि लोजपा के सांसद को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किया गया तो मैं कोर्ट जाऊंगा। मैं अभी भी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं, पार्टी भी मेरी है, समर्थन भी मेरे पास है। मेरी अनुमति के बिना पार्टी के किसी भी सांसद को मंत्री बनाना गलत है। अगली बड़ी खबर, 10 जुलाई से बिहार के पश्चिमी चंपारण से उपेंद्र कुशवाहा करेंगे जिलावार दौरा और प्रवास कार्यक्रम की शुरुआत, खुद ट्वीट करके दी जानकारी। जी हां, 10 जुलाई से बिहार के पश्चिमी चंपारण से जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा यात्रा की शुरुआत करेंगे। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद ट्वीट करके दी है। पश्चिमी चंपारण से जिलावार दौरा और प्रवास कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। जिलों में जाकर कुशवाहा पार्टी नेताओं के साथ बैठक करेंगे और संगठन की मजबूती पर काम करेंगे। और अंत की बड़ी खबर, पटना नगर निगम ने किया सस्ते व स्वादिष्ट भोजन का प्रबंध, कम्युनिटी किचन में मिलेगी पंद्रह रुपये में भोजन की थाली। जी हां, पटना नगर निगम द्वारा कम्युनिटी किचन की शुरुआत की गई है। इसके तहत स्थानीय गाय घाट स्थित रैन बसेरे में लोगों के लिए सस्ते व स्वादिष्ट भोजन का प्रबंध किया गया है। नगर निगम ने भामाशाह भोजन सेवा केंद्र को भोजन का टेंडर सौंप दिया है, जिसके तहत गाय घाट स्थित रैन बसेरे में भोजन का प्रबंध किया गया है। इस रैन बसेरे में आम लोग केवल पंद्रह रुपये में भोजन की थाली ले सकते हैं। इसमें रोटी, चावल, दाल, सब्जी, भुजिया व अचार शामिल रहेगा। मेयर सीता साहू व अपर नगर उपायुक्त देवेंद्र तिवारी ने मंगलवार को रेन बसेरे का निरीक्षण किया तथा भोजन की गुणवत्ता की भी जांच की। इस दौरान उन्होंने खुद भोजन किया। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि कक्षा पहले से दसवीं तक के बच्चों के लिए कितने दिनों बाद स्कूल को खोलना चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।